Welcome to Maths Coco. In this video class seven mathematics chapter one integer का Exercise 1.1 को सॉल्व करेंगे। अभी आप लोगों ने क्लास सिक्स से Class 7th में आप नए नए आए हो और ये मिला आपको Chapter 1 पढ़ने के लिए integer. और integer के बारे में हमने इससे पहले छोटा सा इंट्रोडक्शन का वीडियो बनाया है और यूट्यूब पर अपलोड भी कर दिया है, तो जाइए उस वीडियो को आप लोग देख सकते हैं। यदि आप उस वीडियो को नहीं भी देखना चाहते फिर भी आपको हम इतने अच्छे से बताएंगे कि सारे क्वेश्चन आप लोग को समझ में आएगा ही आएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है write down a pair of integers whose. देखो यहाँ पर आप लोग को ये समझना है कि बोला गया क्या है क्वेश्चन में। Write down a pair, pair का मतलब होता है जुड़वा, दो चीज, मतलब दो चीजों को पेयर बोलते हैं। Pair of integer whose sum is minus seven और बी है डिफरेंस इज माइनस टेन और सम इज जीरो। सम का मतलब होता है एडिशन यानी ऐड, और डिफरेंस का मतलब होता है सब्ट्रैक्शन यानी डिफरेंस। ओके, तो आइए हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। हमने पहले से इस क्वेश्चन को लिख करके रखा है, ठीक है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है ना। हम इस पेज को इधर रख लेते हैं, ये देखो, ठीक है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आपको बिल्कुल कंफ्यूजन में नहीं पड़ना है क्योंकि बहुत ही आसान क्वेश्चन है। ठीक है, देखो ये बोला है कि सम इज माइनस सेवन और ऊपर में बोला है कि पेयर ऑफ integer अपने खुद से लेना है, ऐसा पेयर ऑफ integer जिनका हम सम करें तो माइनस सेवन हो जाए। तो सोचो कौन कौन सा integer है, वो कौन सा integer है जिसको हम सम करें तो माइनस सेवन हो जाए हमारा। देखो हम क्या करेंगे, पेयर ऑफ integer लेंगे। तो सबसे पहले हमें सम इज माइनस सेवन होना चाहिए, तो हम एक लेते हैं माइनस फाइव, हमने लिया माइनस फाइव, हमने वन integer ले लिया, हमें पेयर चाहिए मतलब दो। और ये बोला है सम, सम मतलब ऐड होता है, यानी इसके जो बीच में होगा दोनों integer के बीच में वो क्या होगा, सम यानी प्लस होगा। हमने वन integer ले लिया। अब सेकेंड integer क्या लें कि दोनों को जब ऐड करें यानी सम करें तो माइनस सेवन हो जाना चाहिए, तो हमने लिया माइनस टू। अब देखो तो इनको सॉल्व करो, ये माइनस फाइव और प्लस और माइनस ये हो जाएगा माइनस टू, इनको ऐड कर दो माइनस सेवन हो गया। तो देखो हमने क्या किया, दो हमने integer लिया और दोनों को हमने सम किया, वो हमारा माइनस सेवन आ गया। तो पहले के लिए ये कंडीशन होगा। बी है डिफरेंस इज माइनस टेन, डिफरेंस बोला है, डिफरेंस का मतलब होता है सब्ट्रैक्शन। ओके, अब दो integer ऐसा लो जिसको डिफरेंस करें तो माइनस टेन। डिफरेंस क्या होगा, जहाँ पर सम बोला था तो बीच में हमने प्लस किया था, अब डिफरेंस किया है वहाँ पर माइनस लिखेंगे। तो हम एक ले लेते हैं माइनस टू, और ये डिफरेंस बोला है तो बीच में माइनस होगा, और एक और integer लेंगे, वो क्या ले लें हम, प्लस एट ले लेते हैं, प्लस एट। यहाँ पर तो कोई भी आप integer ले सकते हो, माइनस चाहे प्लस, लेकिन जो सम बोलाएगा तो बीच में प्लस करेंगे, डिफरेंस बोलेगा तो बीच में माइनस, ये आपको होना ही चाहिए। बाकी आप कोई भी ले लो, आपको ये चीज़ आना चाहिए। अब ये देखो तो माइनस टू और ये माइनस एट दोनों को ऐड करेंगे माइनस टेन हो जाएगा, ये आंसर। अब सी देखो, सी क्या है, सम इज जीरो। अब देखो दो integer लो, हमने लिया एक माइनस फाइव और सम बोला है तो बीच में प्लस होगा, और एक हमने लिया प्लस फाइव। अब ये देखो तो माइनस फाइव अब प्लस फाइव, इनका क्या होगा, प्लस और माइनस, ये जीरो हो जाएगा आंसर। तो देखो तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। बहुत ही आसान है, बस आपको अच्छे से सॉल्व करने आना चाहिए, ठीक है, बहुत आसान है। अब क्वेश्चन टू देखो, ये बोला है write a pair of negative integer whose difference gives eight. वही सेम क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन ही, बस इसको अलग से लिख दिया गया है। राइट ए पेयर, पेयर मतलब दो, नेगेटिव integer ये कह दिया है। इसमें क्या था कि आप कोई भी integer ले सकते थे, नेगेटिव चाहे पॉजिटिव, लेकिन यहाँ बोला गया है कि write a pair of negative integer whose difference is eight. तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले देखो हम नेगेटिव integer लेते हैं, हमने ले लिया एक माइनस टू, ठीक है, हमने लिया माइनस टू और डिफरेंस बोला है तो बीच में माइनस, और यहाँ भी जो integer लेंगे वो नेगेटिव ही लेंगे, तो हमने लिया माइनस टेन। ओके, यहाँ देखो तो ये माइनस टू और ये माइनस माइनस प्लस टेन हो गया। अब इनको सम कर दो, ये प्लस और माइनस माइनस होगा, क्या आएगा एट। देखो आंसर आ गया। यही तो बोला गया था कि ये चीज़ लाओ, हमने ला दिया। Write a negative integer and a positive integer whose sum is minus five. एक नेगेटिव integer और एक पॉजिटिव integer लेना है और उनको सम करके माइनस फाइव होना चाहिए। तो हम लेते हैं माइनस सेवन अब प्लस टू। अभी देखो तो हमने एक नेगेटिव integer ले लिया और सम बोला था, हमने सम किया, और एक पॉजिटिव integer हमने पॉजिटिव integer लिया। अभी देखो तो माइनस और प्लस माइनस होगा और ये आ जाएगा माइनस फाइव।
सी देखो, write a negative integer and a positive integer whose difference is minus three. देखो एक नेगेटिव integer और एक पॉजिटिव integer लेना है और उनका डिफरेंस क्या होना चाहिए, माइनस थ्री। तो हम लेते हैं माइनस टू, ठीक है, और डिफरेंस बोला है तो बीच में माइनस, और एक क्या बोला है पॉजिटिव integer, हम कोई भी एक पॉजिटिव integer ले लें, बस हमारा माइनस थ्री होना चाहिए। तो देखो तो ये माइनस टू और माइनस वन क्या आएगा, माइनस थ्री आ जाएगा। ये देखो आंसर। तो क्वेश्चन टू हमारा कंप्लीट होता है। अब क्वेश्चन थ्री देखेंगे। थ्री क्वेश्चन देखो हमने पहले से लिख रखा है और इसको अच्छे से करिएगा क्योंकि आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। ये बोला है इन ए क्यूज, एक क्यूज हो रहा है, team A score minus forty ten zero and team B score ten zero minus forty. In three successive rounds which team score more, can we say that we can add integer in any order. देखो पहले आपको क्वेश्चन को समझना होगा, ये क्वेश्चन बोल क्या रहा है। देखो इसमें टीम ए और एक टीम बी है, कहाँ पर है जी टीम बी, देखो टीम बी, दो टीम है, टीम ए ने जो स्कोर किया है ये किया है और टीम बी ने जो स्कोर किया है ये किया है। टीम ए ए स्कोर किया है और टीम बी ए स्कोर किया है। अब बोला है कि कौन ज़्यादा स्कोर किया है, बोला है कि विच टीम स्कोर मोर, कौन सा टीम ज़्यादा स्कोर किया है। तो पहले हम इसको ऐड करेंगे तभी तो पता चलेगा। तो हम लिखते हैं team, team A score, team A score क्या है, माइनस फोर्टी, टेन और ए जीरो। तो हम क्या करेंगे, टोटल, टोटल स्कोर, इसका टोटल स्कोर निकालेंगे। Total score of, total score of team A, total score team A के निकालने के लिए क्या करेंगे, हम सबको ऐड कर देंगे। तो माइनस फोर्टी प्लस टेन और प्लस जीरो, इनको सम करो तो ये हो जाएगा माइनस थर्टी। क्या होगा, माइनस थर्टी। ये हमारे टीम ए का स्कोर आया। अब टीम बी का स्कोर क्या है उसको लिखेंगे। Team B score, team B score क्या है, टीम बी का स्कोर टेन जीरो माइनस फोर्टी। इनका भी टोटल स्कोर फाइंड करेंगे। Total score of team B, टेन प्लस जीरो और प्लस माइनस फोर्टी है। देखो तो माइनस फोर्टी में से टेन जाएगा thirty, minus thirty, minus thirty और जीरो ये भी क्या आएगा, माइनस थर्टी ही आएगा। दोनों क्या हो गया, इक्वल। टीम ए का score minus thirty, team B का स्कोर माइनस थर्टी, यानी दोनों क्या आ गए, इक्वल आ गया। तो हम क्या कहेंगे कि इस प्रकार यानी दस score, score of both team, score of both team, both team are same, दोनों का स्कोर क्या है, सेम है। तो आपसे बोला गया कि विच टीम स्कोर मोर, तो दोनों टीम ने स्कोर तो सेम किया। आगे बोला है can we say that we can add integer in any order. अब ये बोल रहा है कि आप कैसे भी इनको ऐड कर सकते हो, बिल्कुल आप ऐसे जोड़ो चाहे उल्टा या सीधा जोड़ो, सबका आंसर क्या होगा, माइनस थर्टी ही आएगा। तो बोलेंगे यस यस, बस आप इतना भी लिख दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बस यस लिख दो, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन थ्री हमारा कंप्लीट होता है। क्वेश्चन फोर देखेंगे, fill in the blanks to make the following statement true. यहाँ पर देखो हमें जो फिल इन द ब्लैंक्स है उनको क्या करना है, फिल करना है, और उसके बाद इस स्टेटमेंट को बताना है ट्रू है या फॉल्स है। ओके, तो आइए हम इसको पहले फिल करते हैं। यहाँ माइनस फाइव है और प्लस माइनस एट है। ओके, पहले यहाँ पर माइनस एट आ गया। तो देखो हम क्या करते हैं, आपको हमने एक कम्यूटेटिव लॉ के बारे में पढ़ाया था, नहीं पढ़े हो तो कोई बात नहीं, यहाँ पर पढ़ो। कम्यूटेटिव, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, देखो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी बोलता है कि ए प्लस बी होना चाहिए और इसके इक्वल में, इस बार ए पहले है ना, इस बार बी पहले और ए बाद में, इसको हम लोग कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी बोलते हैं। याद रखिएगा, ए प्लस बी, एक बार ए पहले आया, एक बार बी प्लस, यानी बी एक बार पहले आएगा। तो यहाँ पर देखो minus five minus eight, minus eight पहले आ गया, इस बार क्या आएगा, माइनस फाइव। और एक कौन सा रूल है, अभी हमने पढ़ाया ना कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, तो लिखेंगे commutative, commutative property. Okay, next minus fifty three plus, इसमें क्या ऐड किया जाए कि माइनस फिफ्टी थ्री ही हो जाए। तो देखो कोई भी नंबर यदि ऐड करोगे चाहे सब्ट्रैक्ट करोगे वो कम या ज़्यादा हो ही जाएगा, यानी हमारा यदि कोई नंबर में जीरो ऐड करते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो जीरो ऐड कर देंगे तो हो जाएगा। लेकिन कोई भी नंबर में, कोई भी नंबर हो, एनी नंबर, एनी नंबर, याद रखिएगा इस बात को, एनी नंबर में आप जीरो ऐड करोगे ना, उसका नाम दिया गया है, क्या नाम दिया गया है, जीरो जीरो एडिटिव प्रॉपर्टी, ठीक है, इसका नाम है। तो यहाँ पर क्या हमने जीरो ऐड किया ना, तो समझ जाओ कि जीरो ऐड करने पर सेम नंबर मिले तो उसका नाम है जीरो एडिटिव प्रॉपर्टी। ओके, सारे क्वेश्चन। चलो नेक्स्ट, सेवेंटीन में क्या ऐड कर दिया जाए कि जीरो हो जाए। अब सेवेंटीन में देखो, यदि सेवेंटीन है, यदि इसका खुद का उल्टा यानी माइनस वाला ऐड कर देंगे ना तो हमारा काम हो जाएगा। प्लस और माइनस माइनस, सेवेंटीन में से सेवेंटीन जाएगा जीरो। तो देखो जो नंबर गिवन हो और उसका अपोजिट ही माइनस कर दिया जाए यानी ऐड कर दिया जाए तो उसका वैल्यू जीरो हो जाता है। और इसका नाम देखो क्या दिया गया है, एडिटिव आइडेंटिटी। एडिटिव आइडेंटिटी में क्या होता है कि मान लो कोई नंबर ए है और इसके साथ माइनस ए को ही ऐड कर दिया जाएगा तो उसका वैल्यू क्या होगा, जीरो। तो उसको हम लोग एडिटिव आइडेंटिटी बोलते हैं, एडिटिव आइडेंटिटी। ओके, अब यहाँ देखो आपको इसके लिए एक रूल सीखना होगा, एसोसिएटिव, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। देखो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या बोलता है कि ए प्लस और बी और सी को कहाँ रखेंगे, ब्रैकेट में, इक्वल टू यहाँ बी और सी ब्रैकेट में है ना, इस बार ए को और बी को ब्रैकेट में, सी को कर देंगे बाहर। या आपको ऐसे भी कहीं कहीं लिखा रहेगा ए प्लस बी को पहले ब्रैकेट में कर देगा, सी को बाद में। तो इस बार ए बी हो गया, इस बार क्या होगा, ए को बाहर बी सी को करेंगे। दोनों का मतलब एक ही है, ठीक है ना। या तो आप इसको पहले लिख लो या इसको पहले लिख लो, दोनों तो एक ही जैसा है, आगे पीछे लिखने से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमने दोनों लिख दिया ताकि आपको समझ में आ जाए। तो देखो ए प्लस बी और सी ब्रैकेट में हो इक्वल टू, इस बार ए बी ब्रैकेट में सी बाहर, जब ये रूल आ जाए तो समझो कि एसोसिएटिव प्रॉपर्टी बोलते हैं। देखो यहाँ पर ए और बी को ब्रैकेट और यहाँ पर ए दिया ही नहीं है, यहाँ पर इसको बाहर कर दिया गया, इसको ब्रैकेट में कर दिया गया, यानी जो यहाँ पर बच रहा है वो क्या था, माइनस सेवन। पहले हमने फिल किया, अब इसका नाम देखो क्या होगा, ए बी को पहले किया है, सी को छोड़ दिया है, ब्रैकेट में नहीं किया है। देखो इसको किया है और इसको नहीं किया है। इस बार क्या किया, इसको छोड़ दिया, इन दोनों किया है, यही ना है रूल एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। तो लिखेंगे एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, ठीक है। अब ये देखो सेम रूल, इस बार ये वाला चीज़ पहले कर दिया, ये वाला बाद में, लेकिन तो सेम है, ए बी का वैल्यू है और सी का ए वैल्यू है, तो सी का वैल्यू यहाँ पर क्या कर देंगे, माइनस थ्री भर देंगे। लेकिन रूल कौन सा है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। आप ऐसे लिखो चाहे ऐसे लिखो, बात तो एक ही है। इसको भी नाम डाल देंगे एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, ठीक है। ये आपका कंप्लीट होता है Exercise 1.1। और यदि आप लोग चाहते हो कि Class 7 की पूरी मैथ हम पढ़ें तो आप हमारे ऐप से भी जुड़ सकते हो, Carb Academy। ये देखो हमारे ऐप का नाम है Carb Academy। इस ऐप को प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर सकते हो या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। इसमें देखो क्या होगा कि ऐसे तो हम यूट्यूब पर पूरा फुल कोर्स पढ़ाएंगे ही, आप यदि ऐप के थ्रू पढ़ते हो तो सबसे पहले आपको फ़ी बता दें फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ है और ये पूरे एक साल के लिए है, मतलब वन ईयर का है, वन, वन ईयर का फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़। इसमें क्या होगा, आपको ऐप के थ्रू पूरा फुल कोर्स पढ़ाएंगे, वन चैप्टर से लेकर एंड चैप्टर तक। जब तक आप एट में नहीं चले जाओगे तब तक के लिए चार सौ निन्यानवे रुपये, फोर नाइन्टी नाइन, ठीक है। फुल कोर्स कराएंगे, नोट्स आपको देंगे, कोई आपको डाउट आता है तो डाउट क्लास भी चलेगी आपको, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम आती है सारे मैथ का हम आपको गारंटी लेते हैं कि आपको कंप्लीट कराएंगे। और मात्र हम सिर्फ और सिर्फ सौ बच्चे रखे हैं। कितने बच्चे? सौ बच्चे रखेंगे, सौ बच्चे से ज़्यादा नहीं रखेंगे, सौ स्टूडेंट से। और इसमें सिर्फ सौ स्टूडेंट को बहुत ही अच्छे से मैथ कंप्लीट कराएंगे। यदि आपको जुड़ना है तो जल्द से जल्द आप क्या करो, कॉल करो इस नंबर पे eight three eight three eight nine six one one nine पर। आपको कॉल नहीं करना, अपने पापा मम्मी को बताना, ये चीज़, ये वीडियो भी दिखा सकते हो और बोलना कि आप लोग कॉल करके सर से बात कर लो, सर आप लोग से अच्छे से बात कर लेंगे। और इसमें मात्र हम हंड्रेड बच्चे रख रहे हैं और मैथ सेवेंथ क्लास का फुल गारंटी लेते हैं कंप्लीट कराने की। आपको मैथ वीक भी होगा ना, स्ट्रॉन्ग कराने की मैं पूरा गारंटी लेता हूँ, कोई डाउट नहीं आ सकता, मैं हंड्रेड परसेंट ये बोल सकता हूँ। तो मात्र सौ बच्चे के लिए है, सौ बच्चे के लिए। तो जो बच्चे जुड़ना चाहते हैं हंड्रेड बच्चे, आप जल्द से जल्द कॉल करें, नहीं तो फिर सीट फुल हो जाएगी, तो फिर आपको प्रॉब्लम होगा, ठीक है। ज्वाइन करना चाहते हैं, और ये देखो फी जो है ना फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ और वन ईयर का फोर नाइन्टी नाइन। जब तक आप सेवन में पढ़ रहे हो ना और जब तक आप एट में नहीं चले जाओगे तब तक के लिए फ़ी है। तो चार सौ निन्यानवे रुपये तो आप लोग ऐसे ही हवा में उड़ा देते होंगे, ऐसे ही कुछ कुछ खरीद लेते होंगे जो आपको काम को भी नहीं आ रहा होगा। लेकिन एक साल के लिए आपका मैथ हम कंप्लीट कराएंगे, जो कि आगे आने वाले एट नाइन में आपका मैथ बहुत ही स्ट्रांग हो जाएगा। तो पापा मम्मी को जरूर बताना ताकि आप लोग फिर बाद में पछताए ना, ठीक है। पूरा मैथ कंप्लीट कराने गारंटी है मेरे दोस्त। तो ज्वाइन करना है तो जल्द से जल्द कॉल करके सर से बात करें और अपना एडमिशन लें। Thank you so much.